हाई फ्रेंड्स आज मैं धोती शेलवार ड्राफ्टिंगान थ्योरी दिखा रही हूं चलिए पहले हेडलेंद दाल लिजिए धोती शेलवार ड्राफ्टिंगान थ्योरी इसके थ्योरी देख लेते हैं थ्योरी देख लेते हैं फुल लेंद है 40 इंच हीप है 40 इंच आसन फ्रार्मला है आसन हीप को 3 से डिवेट करना है तो 13 इंच आता है तीन भाग करना है तो फ्लेस एक इंच करना है 13 में एक इंच प्लेस करने से 14 इंच होता है आसन हमारा 14 इंच आया है कमर कमर कितनी है 38 इंच है इसमें लोजिंग के लिए 4 या 6 इंच आड़ कर सकते हो आप जितना चाहिए आप अबना चार्य ज्री लेना है लूजिंग के लिए और बेल्ट लेंद निकालने के लिए घित इसा लिए शीटि या 건데 अपने जितना चाहिए दो में कुछ भीन ले सकते हो कोई पांच इंच लेता है कोई छे तो मैं छे इंच ले रही हूं इसमें तीन इंच प्लेस करना है तीन इंच क्यों करना है उपर नाड़ी के लिए और पहुंचवा रिबेल्ट सिलाई में आदा इंच आ इसके लिए तो तया पुरा नव इंच होता है तिरी प्लेस शिक्स नव इंच बॉटम है क्या राउंड में दस इंच हो है तो बॉटम तो पांच इंच लेना है आपका यह छे इंच ले सकते हो बारा इंच हो तो छे इंच ले सकते हो मेथड लिख लीजिए इसे बनाने में दो या धाय मीटर कपड़ा लगता है नार्मली दो मीटर लगता है यह धाय मीटर भी ले सकते हो थोड़ा घेर ज़्याज़ा चाहिए तो दूसरा पाइंट है कपड़े को फोर फोल्ड रखना है हमेश अम लोग रखते है ना शेलवार के लिए इस तरह फोर फोल्ड रखना है इसमें प्लेट्स आपोजिक डायरेक्शन में डाली जाती है उल्टी डायरेक्शन में डाली जाती है अम लोग कैसा पट्याला में आस दणने हैं इसको के कमर सेड में उइल्टा ले यह जान egy से बेल्ट मैनस करके आसन निशान लगाना असन में इसे बेल्ट मैनस करना है इस फार्म लिखे लाएं किसे ग्रैभ्ण अपंद आपना तयार तो बेल्ट नेते हो फार्म नेतैं बेल्ट का ने सौरी आसन का निशान लगा लेना है आसन 14 इंच है इसमें पांच इच बेल्ट लिखे लिए इधर बेल्ट है पांच इंच पांच इंच मैनस करके नव इंच पे आसन निशान लगाना है मैं पांच बेल्ट फर्मला इओपर बताई हूं है वोई है वो बेल्ट की चवड़ाई हिप राउंड प्लास 4 ए 6 इंच लूजिंग मैंने उपर बताया ना इदर इदर बतायू ना मैं उपर यहां पे यह इदर लिखेला है बेल्ट फार्मूला यह 5 इंच लेते हो यह 6 इंच लेते हो इसमें 3 इंच प्लस करना है और 5 इंच लेते हो तो 3 इंच प्लस करने बद 8 इंच आता है बेल्ट लेंद यह 6 इंच प्लस करते हो तो 6 में 9 इंच आता है उपर लिखी ना मैं इदर उपर साथा पाट है बेल्ट के चवड़ा यह फ्रांग और 4 छे इंच लूजिंग अधर फार्मरा देला है हिप डिवड़ेड बैं टू करना है हिप को दो भाग करना है इसमें 6 इंच प्लस करना है तो हिप है अपने 40 इंच उसमें 6 इंच प्लस करने से 46 इंच होता है इसका दो भाग करना है तो 23 इंच होता है अपना देखिए इदर 40 इंच में 6 इंच प्लेस करना है तो 46 इंच होता है अपने बेल्ट की चवड़ाई है 23 इंच सिर्फ आगे के लिए पूरे राउंड में 46 इंच होता है बेल्ट थियोरी खतम हुए दस्तों अब देख लेते हैं आपको और भी थियोरी चाहिए किसी भी जिसकी ड्राफ्टिंग चाहिए थियोरी चाहिए तो मेरो कमर्स कीजिए मैं दूंगी है मैं द्राफ्टिंग देख लेते हैं आच यह यह चैंक यह कमीटर कपड़ शमझे लिजए कि मिटर कपड़े को फ्ल दूंड करना है पर प्रूंड करना है इसको ठ्यके रसकी अधी जाता है है कि ऐसको यहां से यह कॉर्नर पकड़कर इधर मोड़ देना है उठाकर इधर मोड़ देना है तो इधर जैन्ट रहता है इधर फोर्ण लेर बन जाता है फोर्ण लेर इसको यह जैन्ट भाग इधर है यह जैन्ट भाग है इसको ऊपर जितना भी घेरा रहता है अपना मीटर का यह कपड़े का यह घेरा है इधर इस इधर से ही इसका आसन का निशान लेना है पहले आसन कितना है अपना 14 इंच है फुल आसन उसमें यहां पर बेल्ट रहता है बेल्ट मैनस कर देना है 6 इंच मैनस करकर यहां पे इंची टेप रखना है इस तरह यहां से इंची टेप रखना है यहां से यहां छे इंच बाहर निकाल देना है इसको फिर फुल लेंड ले लेना है इधर तक एक इंच प्लस करकर फुल लेंड ले लेना है फिर इसमें इधर उपर यहां से यहां स्माल सैज में 2 इंच लेना है, ज्शेप में 2 इंच लेना है, यह ड्याइन देने के लिए, इधर से 0.25 ज्छ जी पर दो इंच ले ले लिए, इस इस महा magic बेल्ट मैनस क्या है यहना तो 14 इंच अपना असन तो 14 इंच में 6- मैनस करना है, ढहको registrar से जतना आता है उतना आसन ले लेना है इदर तक फिर यहां से हैं दो एधाय जितना लेते हो समाल में में उतना ले लेना है इसको लेकर यह कुछ दे देना है पिर यहां से जितना भी रहता है अपना ऊपर कपड़े का उसको ले ले लेना है यह लास्ट में कॉर्णर में जाकर थोड़ा से राउंड दे देना है कॉर्णर में यह तो जेंट अपना रहे गई इधर बाटम है बाटम के लिए यहां से इंचिटेप रखना है यहां से कॉर्णर से कपड़े के उपर ले जाना है ले जाका यह 5 इंच है यह 6 इंच है अपना बाटम की चोड़ाई इधर ले ले लेना है और उसको राउंड शेप दे देना है यह राउंड शेप क्यों देना है पैर आराम से अंदर निकलता है उसे बाहर निकल जाता है पैर में पैर इधर से अगर स्टेट में लेंगे तो पैर नहीं निकलेगा इसलिए इसको रौंड देना ज़रूरी है इधर बॉटम 10 इंच तो अपना हाफ करके 5 इज लेना है 12 इंच हो तो हाफ करके 6 लेना है यहां से यहां फिर नास पारम Changing लेखेला के विल्ट समझ लेते हैं दयार लेंद कि 9-6-6-8-6 इंच एर इस में प्लस करना है इस नाड़ि के लिए है एलास्टिक दालते हो उसके लिए जो फिर भिर इदिर unknown विंद princip के स्लाई के लिए इदर जेट मारते ना पॉंचे का और बेल्ट का इसके लिए आधा इंच तो लग जाता है इसलिए इसमें तीन इंच प्लस करना है लेंद्ट में और चवडाई में हिप का दूसरा भाग लेना है हिप है चालीस इंच इसमें कितना प्लस करते हो 6 ए 4 इंच मैं 6 इंच प्लस कर रही हूं प्लस करने के बाद 46 इंच होता है इसको 2 भाग करना है तो 23 इंच 23 इंच का यहां चिटे प्रकर यहां से 23 इंच ले लेना है यह स्रिफ हाफ में फुल राउंड में 46 इंच बन जाता है ये लेकर इसको इधर इधर जितना लिया है इधर 9 इंच ले लेना है इधर जितना लिया है 23 इंच इधर इभी ले लेना है ये कपड डबल करके लेना है 23 इंच सिंगल ले रहे हो तो 46 इंच लेना है डबल में 23 इंच लेना है चोड़ा प्लेएलास्टिक के लिए ले लेना है सिलने के बाद शेलवार इस तरह बनती है यह बेल्ट है यह नाड़ी है इधर यह बेल्ट है कमर की देखिए आ पोजी डिरे सेमदाले है दालना है इसको प्लेट्स पटेले के लिए यहां यहां से उठाकर इस सेड़ में दालते हैं यहां से उठाकर इस सेड़ में दालते हैं लेकिन दोदी शेलवार में इस से उठाकर इस सेड़ दालना है इस से शुरू करना है यहां से यह गोलाई यह गोलाई यह है यह कॉर्ण इंदर बेटता है शेलवार का यहां से यह प्लेड्स इस तरह उठाकर दालना है यह प्लेड्स है यह बॉटम है नीचे यह बॉटम है दोती शेलवार इस तरह बनती है डूती शल्वार इस तरह बनती है दोस्तों मेरा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लागा तो लाइक करिए, शेर करिए, कमेंट्स करिए अगर आपको आच्छे चाहिए इसी तरह और भी चाहिए मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद